ठीक है, क्यों? तो कृषि संबंधी कार्य जितने भी हैं उनको विकसित करने के लिए, उनकी भूमिका को बढ़ाने के लिए, किसानों को प्रेरित करने के लिए है वो केंद्र सरकार की सहायता से उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई थी, राज्य कृषि उद्योग निगम की। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन है कि पराई जमीन पर खेती करने वाले किसानों को क्या कहा जाता है? जो पराई यानी किसी दूसरे की खेती पर खेती पर जो किसान का काम करते हैं, ज़मीन बोते हैं, उनको क्या कहते हैं? लाटा, बरकस, आसामी या फिर आओगी। तो इसका सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? जो लोग पराई ज़मीन पर खेती करते हैं उन किसानों को कहा जाता है आसामी। ठीक है, तो ये कुछ शब्दावली है और चारों के बारे में बता देता हूँ मैं ताकि आपको एग्जाम। लाटा, पहला जो हमारा लाटा है इसका राइट आंसर सी है, याद रखिए। चारों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इनसे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। लाटा क्या होता है? लाटा होता है भूमिपति को मिलने वाला भाग, जो हिस्सा होता है। ठीक है, यानी इसे लाटा भी कहते हैं, इसको भोग भी कहते हैं, याद रखिए, लाटा भी कहते हैं, भोग भी कहते हैं और बांटा भी कहते हैं। ठीक है, बांटा का मतलब, बांटा या मतलब है कि हिस्सा, अगर किसी दूसरे की खेती पर अगर हम ज़मीन उसकी खेती करें दूसरे की ज़मीन पर, तो उसका जो हिस्सा मिलता है ना उसे लाटा, भोग या बांटा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं बरकस। दूसरा बरकस किसे कहते हैं? बरकस कहते हैं जिस गाड़ी से सामान ढोया जाता है ना, जिस गाड़ी से सामान ढोया जाता है उसे बरकस के नाम से जाना जाता है। आसामी हमारा हो गया। अब बात करते हैं आओगी। ठीक है, तो आओगी किसे कहते हैं? आओगी कहते हैं ये खेत यदि खेत के स्वामी द्वारा ही की जाती है ना, ये अगर किसी का खेत है, अगर उस पर खेती खेत का मालिक अगर खुद करता है तो उसको आओगी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और इसके अलावा एक और नाम याद रखिए, दरू खेती। तो आओगी भी कहते हैं और दरू खेती भी कहते हैं, जिस मालिक जो खुद है खेती करता है। तो शब्दावली है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए आप। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है कि निम्नलिखित में से कहाँ पर राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान है? राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान कहाँ कहाँ पे है? जयपुर, टोंक, कोटा या फिर उपयुक्त सभी। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी तीनों जगह है जो है वो राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान है। मैं एक बार बता देता हूँ, पहला जो जयपुर में है वो है दुर्गापुर। ठीक है, कहाँ पे है? दुर्गापुर में है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। ओके गाइस, जयपुर में दुर्गापुर स्थान याद रखिए। फिर जो टोंक में हुई थी, टोंक में हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में। ठीक है, और कोटा में जो हुई थी वो भी उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर ही हुई थी। ठीक है, इनकी डेट याद रखिए और तीनों जगह पे है। राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चार कि निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज नहीं है? कौन सा है वो धात्विक खनिज नहीं है? ऑप्शन हैं आपके पास टंगस्टन, मैंगनीज या फिर बालू का मिट्टी। तो सही उत्तर है हमारा क्या हो जाएगा? कौन सा खनिज है वो धात्विक खनिज नहीं है? तो सही उत्तर इसका है वो हो जाएगा सी, यानी बालू का अगर मिट्टी जो है ये धात्विक खनिज नहीं है, ये अधात्विक खनिज है। ठीक है, तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सी।
क्वेश्चन नंबर पांच है कि सीसा जस्ता के लिए प्रसिद्ध मोचिया मगरा क्षेत्र है वो कौन से जिले में स्थित है? मोचिया मगरा क्षेत्र कौन से जिले में स्थित है? ऑप्शन आपके पास है उदयपुर, भीलवाड़ा, राजसमंद या फिर डूंगरपुर। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा इसे ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मोचिया मगरा जो क्षेत्र है जो है वो कहाँ पे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उदयपुर में है, ठीक है। उदयपुर में आप याद रखिए जावर क्षेत्र। ओके गाइज, कौन सा? जावर क्षेत्र, जैसे मोचिया मगरा, ब्रोड मगरा, बलरिया, ये सारे जावर क्षेत्र में आते हैं जो उदयपुर में है। और सारी जो है ये सीसा जस्ता की खान के नाम है, ठीक है। और एक चीज़ और, एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि राजस्थान में सीसा जस्ता की खाने कहाँ कहाँ पे है, तो चारों जिलों में है। ये चारों जिलों जो ऑप्शन में दे रखे, एक बार भूल जाइए, इसको याद रखिए, उदयपुर इसका राइट आंसर होगा। अब एक क्वेश्चन के बारे में डिटेल से बात करते हैं, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सीसा जस्ता के जो खाने हैं उदयपुर में है, भीलवाड़ा में है, राजसमंद में है और डूंगरपुर में है। चारों जगह याद रखिए, चारों जगह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा उदयपुर में हमने बात कर ली जावर क्षेत्र में, जिसे मोचिया मगरा जो यहाँ देर का एक क्षेत्र ये हो गया, ब्रोड मगरा हो गया और बलरिया हो गया, ठीक है। अब बात करें भीलवाड़ा की, तो भीलवाड़ा में है रामपुरा और आगुंचा, ठीक है, रामपुरा और आगुंचा, ये कहाँ पे है? भीलवाड़ा में सीसा जस्ता की खान, ठीक है। और अगर बात करें राजसमंद की, ठीक है, तो राजसमंद में जो है वो है राजपुरा दरीबा, राजपुरा दरीबा और बामनिया कला, ठीक है। और डूंगरपुर जो है, डूंगरपुर में है मांडो की पाल। इसके अलावा एक और है चौथ का बरवाड़ा जो सवाई माधोपुर में है, वो भी याद रखिए, वो भी सीसा जस्ता की खान से संबंधित है। तो एक क्वेश्चन के साथ हमारा इसका पूरा पार्ट कंप्लीट होना चाहिए। सभी आपको नाम याद रखने हैं, कौन कौन से जिलों में किस किस क्षेत्र में सीसा जस्ता की खाने हैं। चलिए फिलहाल बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की कि किस खनिज को हरसोट के नाम से भी जाना जाता है? चांदी, जिप्सम, संगमरमर या फिर तांबड़ा को। तो हरसोट किस खनिज को कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा जिप्सम को कहा जाता है, ठीक है। जिप्सम को हरसोट भी कहा जाता है और एक नाम और यूज किया जाता है इसका, सेलेनाइट। क्या नाम? सेलेनाइट। सेलेनाइट कहा जाता है। तो रेवेदार जो रूप होता है ना इसका, कौन सा रेवेदार जो रूप होता है जिप्सम का, उसे कहते हैं सेलेनाइट और हरसोट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसका उत्पादन क्षेत्र एक बार बता देता हूँ, नागौर में इसका उत्पादन होता है, याद रखिए, बीकानेर में इसका उत्पादन होता है, जैसलमेर में होता है और श्री गंगानगर में होता है। जिप्सम की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। गंगानगर, नागौर, बीकानेर, जैसलमेर और श्री गंगानगर में इसका उत्पादन होता है, याद रखिए। ओके गाइस, चलिए, या एक और इंपॉर्टेंट चीज मतलब तांबड़ा, अभी तांबड़ा यहाँ ऑप्शन में आ ही गया तो तांबड़ा का बता, तांबड़ा का एक ऑप्शन है, अन्य नाम है रक्तमणि, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि रक्तमणि किस खनिज को कहा जाता है, तो तांबड़ा को कहा जाता है, ये भूलना मत आप लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात है कि राज्य में बंजर भूमि कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राज्य में बंजर भूमि जो है वो कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन है बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या फिर पैंतीस प्रतिशत। तो सही उत्तर बताइए इसका। इसका सही उत्तर हो जाएगा बीस प्रतिशत क्षेत्र जो है कुल भूमि का बंजर भूमि है, ठीक है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पे कि राजस्थान में सर्वाधिक बंजर भूमि कहाँ पे है? तो आपको याद रखना है कहाँ पे है सर्वाधिक, जैसलमेर में है। और जैसलमेर का जो टोटल क्षेत्रफल है उसका सैंतीस पॉइंट तीन प्रतिशत, ठीक है, सैंतीस पॉइंट तीन प्रतिशत। और याद रखिए यहाँ दो चीज़ है, एक थोड़ा सा ध्यान दीजिए, आप कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक है जैसलमेर में, ठीक है, और प्रतिशत की दृष्टि से अगर बात करें तो सर्वाधिक है राजसमंद में। दोनों को लेके कभी भी कंफ्यूज मत होना एग्जाम में। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक बंजर भूमि कहाँ पे है? जैसलमेर में, और प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक बंजर भूमि कहाँ पे है? राजसमंद के अंतर्गत, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ कि केंद्रीय मरु क्षेत्र विकास अनुसंधान कहाँ पे है? केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान है वो कहाँ पे है? जयपुर, उदयपुर, नागौर या फिर जोधपुर में। तो सही उत्तर हो जाएगा हमारा जोधपुर में है, और इसकी स्थापना की गई थी अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, अक्टूबर उन्नीस सौ बावन। आपने नाम सुना होगा, अभी आपको केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान केंद्र संस्था नाम है तो थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन आपने एक नाम बहुत बार सुना है, काजरी। सुना है जोधपुर में काजरी, बस इसी का फुल फॉर्म ये नाम है, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, ठीक है। तो काजरी की स्थापना जो उन्नीस सौ बावन में हुई थी, फिर उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम बदल दिया गया था, ठीक है, वो भी याद रखिए। उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम काजरी किया गया था, पहले इसका नाम काजरी नहीं था, ओके याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नौ कि अकाल के सूखे से निपटने हेतु कौन सा विकास कार्यक्रम चलाए गए हैं? सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम, मरु विकास कार्यक्रम, प्राकृतिक आपदा सहायता कोष या फिर उपरोक्त सभी। तो अकाल और सूखे से निपटने हेतु कौन सा विकास कार्यक्रम चला गया है? तो तीनों चलाए गए हैं, तो सही उत्तर हो जाएगा हमारा डी। लेकिन यहाँ मैं एक बार बता देता हूँ, थोड़ा सा याद रखिए, सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम जो चलाया गया था ये चलाया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में, ठीक है, बोलना नहीं है। दूसरा मरु विकास कार्यक्रम जो है ये चलाया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के अंतर्गत, ठीक है। तीसरा प्राकृतिक आपदा सहायता कोष जो है ये चलाया गया था उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में। इनकी डेट याद रखिए, अगर अलग से इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका कभी गलत नहीं होना चाहिए। ओके गाइज, चलिए क्वेश्चन नंबर दस कि राज्य की प्रथम औद्योगिक नीति है वो कब जारी की गई? राज्य की प्रथम औद्योगिक नीति कब घोषित की गई थी? ऑप्शन है चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर, दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे, पंद्रह जून उन्नीस सौ चौरानवे या फिर चार जून उन्नीस सौ छियानवे। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इसी क्वेश्चन के अंदर छह क्वेश्चन है पूरे। तो राज्य की प्रथम औद्योगिक नीति घोषित की गई, सही उत्तर ए हो जाएगा, चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर को घोषित की गई थी, ठीक है। अब एक चीज दूसरी घोषित जो की गई थी वो की गई थी दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे में। ये पहली औद्योगिक नीति याद रखिए सारे। प्रथम औद्योगिक नीति चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर, दूसरी औद्योगिक नीति दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे में की गई थी, लेकिन इसको लागू किया गया था अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में, दूसरी को याद रखिए। तीसरी औद्योगिक नीति पंद्रह जून उन्नीस सौ चौरानवे को, और चौथी औद्योगिक नीति जो की गई थी वो की गई थी चार जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को। तो चारों की डेट याद रखिए, ठीक है, हो जाएगा क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि एग्रो फूड पार्क कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? एग्रो फूड पार्क है वो कहाँ पर स्थापित? ऑप्शन है कोटा, जोधपुर, श्री गंगानगर या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा उपरोक्त सभी है, वो सही उत्तर है कि तीनों जगह पे है वो एग्रो फूड पार्क स्थापित किया जा रहा है। लेकिन एक बार मैं क्षेत्र, पर्टिकुलर क्षेत्र का नाम बता देता हूँ। कोटा में जो है वहाँ पे है रानपुर में। देखिए ये दोनों याद करने का तरीका यह है, कभी कभी एग्जाम में आपके जिले के नाम पूछ लिया जाता है और कभी कभी पर्टिकुलर क्षेत्र का नाम पूछ लिया जाता है, तो दोनों याद रखिए। कोटा में है वो रानपुर क्षेत्र है, जोधपुर में जो है वो है बोरानाड़ा, ठीक है, कौन सा है? बोरा नाड़ा। और श्री गंगानगर में जो है वो है उद्योग विहार। ओके गाइस, कौन सा है? उद्योग विहार। तो सभी के नाम याद रखिए आप, मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर बारह कि राज्य में पहली बार सहकारी समिति विधेयक है वो कब पारित किया गया? राज्य में पहली बार सहकारी विधेयक है वो कब पारित किया गया? तो ऑप्शंस आपके पास हैं उन्नीस सौ चार, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पचपन या फिर उन्नीस सौ पैंसठ में। तो ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसी क्वेश्चन में हर क्वेश्चन में हम ऑप्शन पे चर्चा करेंगे तो एक क्वेश्चन के साथ पांच पांच क्वेश्चन और निकल के आएंगे, तभी मैं कह रहा हूँ थोड़ा ध्यान से देखिए। तो पहली बार सहकारी समिति विधेयक जो पारित किया गया था वो किया गया था उन्नीस सौ पचपन में। तो इस क्वेश्चन का हमारा उत्तर हो गया सी। अब सुनिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, ठीक है। राजस्थान में सहकारिता का कार्य सबसे पहले जो शुरू हुआ था वो उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुआ था, भरतपुर और डीग में, जहाँ पे कृषि बैंकों की स्थापना की गई थी वहां से, ठीक है। और फिर उन्नीस सौ चार ईस्वी में ही अजमेर में सहकारिता का शुभारंभ किया गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और फिर उन्नीस सौ पाँच में क्या हुआ था, सहकारिता समिति, प्रथम सहकारी समिति की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पाँच में भिनाय में, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कहाँ की गई थी, तो भिनाय में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ पाँच में की गई थी। शुभारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ चार में हुआ था अजमेर से। और प्रथम सहकारी समिति विधेयक पारित किया गया था उन्नीस सौ पचपन में। और पहली बार सहकारी के जो नियम बनाए गए थे, पहली बार सहकारी के जो नियम बनाए गए थे वो बनाए गए थे दो अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ को। याद रखिए दो अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ को पहली बार सहकारी नियम बनाए गए थे। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे उन्नीस सौ सत्तावन से संबंधित। उन्नीस सौ सत्तावन से संबंधित ये है कि राज्य, राजस्थान राज्य सहकारी संघ की स्थापना, राजस्थान राज्य सहकारी संघ की स्थापना वो हुई थी इक्कीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन, ठीक है। तो हो गए ना हमारे अच्छा क्वेश्चन, तो सभी आप याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर तेरह कि राज्य में पहली बार सहकारी उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत की गई। पहले सहकारी आंदोलन की बात की, उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी? सीकर में की गई थी, अजमेर, भीलवाड़ा या फिर चित्तौड़गढ़ में। तो सही उत्तर हो जाएगा कि राज्य में पहली बार सहकारी उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत रेलवे कर्मचारियों द्वारा की गई थी, हड़ताल की गई थी। कहाँ की गई थी? अजमेर में की गई थी। और डेट याद रखिए, यह की गई थी उन्नीस सौ उन्नीस के दौरान। ठीक है, सबसे पहले अजमेर में सहकारी उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत हुई थी। रेलवे कर्मचारियों ने पहली बार भंडार वो आंदोलन किया था उन्नीस सौ में, और पहली बार सहकारी उपभोक्ता भंडार का गठन भी किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस के अंतर्गत अजमेर के अंदर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह कि राजस्थान का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ है? डूंगरपुर, धौलपुर, बाड़मेर या फिर श्री गंगानगर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर्वाधिक लिंगानुपात जो है वो है डूंगरपुर में, और कितना है? नौ सौ चौरानवे। ओके गाइस, और सबसे कम धौलपुर में है, ये भी याद रखिए, सबसे कम धौलपुर में है आठ सौ छियालीस। ये चारों ऑप्शन में चार क्वेश्चन बनते हैं अलग से। पहला कि सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ पे है? डूंगरपुर में कितना है? नौ सौ चौरानवे। राजस्थान में सबसे कम लिंगानुपात कहाँ पे है? धौलपुर में कितना है? आठ सौ छियालीस। अब बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर से रिलेटेड क्वेश्चन हमारा है कि राजस्थान में जो जनसंख्या वृद्धि दर है, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर जो हुई है वो बाड़मेर में हुई है, और सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर जो हुई है वो श्री गंगानगर में हुई है। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन याद रखना आपको। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की राजस्थान की महिला साक्षरता प्रतिशत कितना है? पिचपन साठ, बावन एक, तिरपन छः, बावन आठ। तो कितना प्रतिशत है? बावन पॉइंट एक प्रतिशत राजस्थान में महिला साक्षरता प्रतिशत है। ठीक है, याद हो जाएगा। और राजस्थान की पुरुष साक्षरता कितनी है? तो पुरुष साक्षरता क्वेश्चन आया था तो आपका हो जाएगा सेवेंटी नाइन पॉइंट टू प्रतिशत है, वो पुरुष साक्षरता है, ये भी याद रखिए। राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है? दो सौ एक, एक सौ नब्बे, दो सौ या फिर एक सौ अस्सी। तो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? राजस्थान का जनसंख्या घनत्व है वो है दो सौ। लेकिन आपको अभी ये बताना है कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है वो कहाँ का है? तो सर्वाधिक है जयपुर का नौ सौ पिचानवे सबसे ज़्यादा, और सबसे कम है जैसलमेर का सत्रह। ठीक है, तो दो क्वेश्चन और हो गए हमारे एक्स्ट्रा। पहला कि जनसंख्या घनत्व कितना है? दो सौ। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किसका है? जयपुर का कितना है? पाँच सौ पिचानवे। सबसे कम जनसंख्या घनत्व किसका है? जैसलमेर का कितना है? सत्रह। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह कि राज्य विधायिका का सदस्य बनने के लिए आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, इक्कीस वर्ष या फिर पैंतीस वर्ष। तो राज्य विधानसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र होनी चाहिए कम से कम पच्चीस वर्ष। ठीक है, तो ये सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर अठारह, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि किस अनुच्छेद के अनुसार राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है? ऑप्शन हैं एक सौ चौसठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ छियासठ या फिर एक सौ सड़सठ। तो इसका सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? राज्यपाल है वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति है वो एक सौ चौसठवें अनुच्छेद के तहत करता है, यानी राइट आंसर हो जाएगा ए है वो सही आंसर है। ठीक है, इसके अलावा महाधिवक्ता, ये पैंसठ जो है ये भी याद रखिए इंपॉर्टेंट है। जो महाधिवक्ता जो होता है ठीक है, महाधिवक्ता से संबंधित जो अनुच्छेद है वो एक सौ पैंसठ है, ये याद रखिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है कि महाधिवक्ता को राज्य के विधानमंडलों के सदस्य सदनों की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, परंतु मतदान देने का अधिकार नहीं है। तो कौन से अनुच्छेद में कहा गया है कि विधानमंडल सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है लेकिन मतदान नहीं दे सकता? ऑप्शन आपके पास है एक सौ सत्तर, एक सौ पिचहत्तर, एक सौ सतहत्तर या फिर एक सौ इक्यासी। तो सही उत्तर आप लोगों ने आपका सोच लिया होगा, सही उत्तर होगा सी, यानी एक सौ सतहत्तरवें अनुच्छेद में कहा गया है ऐसा। क्वेश्चन नंबर बीस और हमारा अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका चुनाव है वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है? सरपंच का, वार्ड पंच का, उप सरपंच का या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा उप सरपंच का चुनाव है जो वो है अप्रत्यक्ष रूप से होता है। ओके गाइस, प्रत्यक्ष का मतलब होता है जनता वोट देके जिसका चुनाव करती है। अप्रत्यक्ष का मतलब होता है कि जनता के द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि है वो किसी का चुनाव करते हैं, वो अप्रत्यक्ष होता है। ठीक है, तो उप सरपंच का चुनाव कैसे होता है? जो वार्ड पंच जो होते हैं ये मिलके क्या करते हैं, अपना वोट देके उप सरपंच का निर्वाचन करते हैं, और वार्ड पंच तो जो वार्ड के जो सदस्य हैं उनके द्वारा चुने जाते हैं। ठीक है, तो वार्ड के सदस्यों के द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि है वार्ड पंच, उनके द्वारा उप सरपंच चुना जाता है। तो उप सरपंच का अप्रत्यक्ष रूप, अप्रत्यक्ष रूप से होता है, सरपंच का और वार्ड पंच का प्रत्यक्ष रूप से होता है। ठीक है, तो।